फ्रेंड्स, कई हमारे क्लाइंट्स का एक क्वेश्चन है कि microwave में फ्रोज़न फूड को थॉ करना चाहिए कि नहीं। मैं हमेशा बोलता हूँ कि करना चाहिए पर सावधानी के साथ। करना क्यों चाहिए? क्योंकि क्विक थॉविंग हो जाता है, प्रोडक्ट को ज़्यादा देर तक डेंजर जोन में नहीं रखना पड़ता है, यूनिफॉर्म थॉविंग होता है जिससे हमारा प्रोडक्ट अनइवन कुकिंग के रिस्क से बच जाता है। थॉविंग की प्लानिंग कभी फेल हो गई तो सप्लाई डिसकंटिन्यूटी नहीं रहती है, microwave के प्रयोग से हम सप्लाई को कंटिन्यू रख सकते हैं। सावधानी से इसका प्रयोग थॉविंग के लिए करना चाहिए, नहीं तो पार्शियल कुकिंग हो सकता है और प्रोडक्ट में माइक्रोब्स जनरेट होकर प्रोडक्ट को ख़राब कर सकते हैं। टाइम और टेम्परेचर का विशेष ध्यान देना है, नहीं तो प्रोडक्ट का टेक्सचर डेविएट हो सकता है, मॉइस्ट लॉस हो सकता है। मॉइस्ट लॉस होना क्वालिटी डिग्रेडेशन के अंदर आता है। न्यूट्रिएंट लॉस हो सकता है, जैसे कि वाटर सोल्यूबल विटामिन है, विटामिन सी, या इससे ज़्यादा प्रभावित हो जाता है ज़्यादा देर तक microwave में रहने की वजह से। क्लीनिंग एंड sanitization का अगर ध्यान नहीं दिया गया तो कंटामिनेशन का चांस रहता है और आगे प्रोडक्ट ख़राब हो सकता है। कंटेनर जो हम यूज़ करें माइक्रोवेवेबल ही हो, ज़्यादा ओवरफिल करके कंटेनर microwave में न डालें। थॉ टाइम कंप्लीट हो जाने के बाद प्रोडक्ट के बीच में टेम्परेचर प्रोब के माध्यम से टेम्परेचर ज़रूर चेक करना चाहिए। जीरो से फोर degree Celsius टेम्परेचर हो जाने के बाद प्रोडक्ट को बाहर निकाल लेना चाहिए। अगर लिक्विड प्रोडक्ट है तो स्ट्रेन ज़रूर करना चाहिए, आइस बॉक्स ना चला जाए इसके लिए। अगर पार्शियल कुकिंग की शिकायत आ रही है तो microwave के पावर को लोअर सेट करके प्रयोग में लें। टाइम, टेम्परेचर और इन सावधानियों का ध्यान दे करके हम microwave में थॉविंग आसानी से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरह का कोई क्वेश्चन अगर आपका भी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिए, मैं उस पर नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you. इस तरह की जानकारी हम आपको देते रहेंगे।